Hello guys, welcome to my YouTube channel Glorious Institute Shahpur. Inter second year में पढ़ने वाले वैसे स्टूडेंट्स जो हिंदी की तैयारी करने वाले हैं, सर्वप्रथम तो उन्हें हिंदी सिलेबस की जानकारी रखनी होगी, क्योंकि जब तक वे हिंदी सिलेबस की जानकारी नहीं लेंगे तब तक वे अपनी परीक्षा की तैयारी अच्छी तरह नहीं कर पाएंगे। इसीलिए इस वीडियो के माध्यम से मैं इंटर सेकेंड ईयर में पढ़ने वाले सभी स्टूडेंट्स के लिए हिंदी सिलेबस लेकर आया हूं। तो चलिए हम लोग समझते हैं कि हिंदी बोर्ड एग्ज़ाम में किस प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं। ध्यान दीजिएगा आप लोग। जैसा कि आप लोग को मालूम है कि हिंदी का जो सिलेबस है उसमें एक भाग ऑब्जेक्टिव का रहता है और एक भाग सब्जेक्टिव का रहता है। यानी पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और उसके बाद दूसरा सब्जेक्टिव क्वेश्चन है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन 50 मार्क्स का होता है। तीन साल से क्या हो रहा है कि 100 ऑब्जेक्टिव्स दिए जा रहे हैं, उनमें से 50 कोई भी जो आपको भली भांति पता है, 50 ऑब्जेक्टिव्स चुनकर ओ एम आर में पेंट करना रहता है। तो पहले 50 देता था, 50 पेंट करना रहता था, फिर 60 ऑब्जेक्टिव था, उसमें से 50 चूज करना था, लेकिन तीन साल से 100 ऑब्जेक्टिव में से 50 चूज करना रहता है। तो 60 में से 50 आए या 100 में से 50 चुनने को आए, वैसा ऑब्जेक्टिव एग्जाम में रहेगा। चलिए अब हम लोग समझते हैं कि आखिर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो होते हैं 50 मार्क्स के, वे कहाँ-कहाँ से आते हैं सवाल। तो ए नंबर है गद्य भाग। आपके पाठ्य पुस्तक जिसका नाम है दिगंत, उसमें 13 गद्य भाग हैं और 13 पद्य भाग हैं। तो गद्य भाग से भी क्वेश्चन रहते हैं और पद्य भाग से भी क्वेश्चन रहते हैं। बुक से 40% परसेंट क्वेश्चन रहता है, समझ गए, और व्याकरण से 60% रहता है। तो गद्य भाग और पद्य भाग से 40% क्वेश्चन रहेंगे। और सी है व्याकरण, व्याकरण से 60% क्वेश्चन रहेंगे। ये व्याकरण जो बुक है, हर एक पाठ में भाषा की बात दी हुई है, वहाँ से भी व्याकरण के क्वेश्चन रहते हैं, या आप लोग को व्याकरण एक्स्ट्रा भी पढ़ना पड़ता है। तो चलिए जानते हैं आखिर व्याकरण में वे कौन-कौन से टॉपिक आप पढ़िएगा जिसको पढ़ने के बाद एक भी क्वेश्चन आपका बोर्ड एग्जाम में नहीं छूटेगा। तो चलिए व्याकरण में पहला टॉपिक है वर्ण विचार, दूसरा शब्द विचार, तीसरा वाक्य विचार, चौथा संज्ञा, पांचवा सर्वनाम, छठवां विशेषण, सातवां क्रिया, आठवां क्रिया विशेषण, नौवां कारक, दसवां अव्यय, ग्यारह समास, बारह संधि, तेरह उपसर्ग, चौदह प्रत्यय, पंद्रह लिंग निर्णय, सोलह मुहावरे, सत्रह पर्यायवाची, अठारह अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, उन्नीस विपरीतार्थक शब्द, बीस संज्ञा से विशेषण का निर्माण और इक्कीस संधि विच्छेद।
तो गाइज यदि आप इन 21 टॉपिक्स को पढ़ लेते हैं व्याकरण में तो एक भी सवाल ऐसा नहीं आपको दिखाई देगा जो आपको नहीं मालूम हो। और ये तो 26 पाठ पढ़ने ही है, पाठ 1 से 13 गद्य और पाठ 1 से 13 पद्य, इतना यदि आप लोग पढ़ लेते हैं तो आपकी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की तैयारी भली भांति हो जाएगी। तो चलिए ऑब्जेक्टिव के बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, बेहद ही आसान इसका भी सिलेबस होता है। समझ गए गाइस। देखिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी 50 मार्क्स का होगा। यदि हम बढ़िया से सोचे विचारे तो 50 ऑब्जेक्टिव लाने के लिए 50 मार्क्स बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है, लेकिन सब्जेक्टिव उससे ज़्यादा आसान है। बस लिखने का तरीका मालूम होना चाहिए और किस तरीके से लिखना है ये वीडियो मेरे इस चैनल में अपलोड है, आप लोग वहाँ से विजिट करके देख सकते हैं। तो चलिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन 50 मार्क्स का होगा। ए है निबंध, तो निबंध बोर्ड एग्जाम में कितना देता है? छः। छः में से किसी एक पर लिखना रहता है 8 मार्क्स का। डेढ़ सौ, लगभग डेढ़ सौ शब्द में लिखना रहता है, 125 से डेढ़ सौ शब्दों में लिखना रहता है और कितने नंबर का आता है? 8 नंबर का। बी है सप्रसंग व्याख्या करना, ये 4 देता है, 2 आपको लिखना है, ये कितना नंबर का रहता है? 8 नंबर का। तो अब ये 4 कहाँ कहाँ से देगा? 2 गद्य से देगा और 2 पद्य से देगा। आपको चारों में से कोई 2 लिखना है और हर एक नंबर में 4 नंबर रहता, हर एक क्वेश्चन पर 4 नंबर रहता है, तो 4 दूनी 8 नंबर। चलिए देखिए यहाँ लिखा भी है 2 गद्य से तथा 2 पद्य से, अर्थात 4 में से कोई 2। तीसरा है पत्र लेखन। पत्र लेखन एग्जाम में 2 आते हैं पत्र, या तो दोनों आवेदन भी दे सकते हैं या एक व्यवहारिक रहता है, एक आवेदन पत्र रहता है, परंतु 2 पत्र होंगे तो 2 पत्र लेखन में से किसी एक पर आपको पत्र लिखना रहता है और वो कितने नंबर का रहता है? 5 नंबर का। फिर डी है लघु उत्तरीय प्रश्नोत्तर, 10 में से कोई 5, यानी आपके पाठ्य पुस्तक में सोलह पाठ, छब्बीस पाठ हैं, छब्बीसों पाठ में से 10 क्वेश्चंस दिए जाएंगे जो लघु उत्तरीय होंगे। लघु उत्तरीय प्रश्नों का कम से कम 25 शब्दों में जवाब दिया जाता है, तो 10 में से कितना जवाब देना है? 5, और हर एक क्वेश्चन पर 2 नंबर रहेगा तो 5 दूनी 10। पांचवा है दीर्घ उत्तरीय प्रश्नोत्तर, ये 6 क्वेश्चन होंगे, 3 गद्य से और 3 पद्य से, 6 हो गए। 6 में से कितना का जवाब देना है? 3, और ये कितना कितना नंबर का रहता है? 5 5 नंबर का, तो पचती आई 15 नंबर। ओके, और लास्ट है संक्षेपण, ये 2 देता है, 2 में से किसी एक का संक्षेपण करना रहता है और ये कितने नंबर का रहता है? 4 नंबर का रहता है। और संक्षेपण कैसे करते हैं मैं ट्यूशन में भी बच्चों को समझाता हूँ और एक वीडियो भी बनाकर इस चैनल पर अपलोड किया जाएगा, वहाँ से आप देख लीजिएगा कि संक्षेपण करने के तरीके क्या होते हैं। तो गाइज़ ये सब्जेक्टिव का सिलेबस था और ऊपर मैंने जो आप लोगों को बताया ये ऑब्जेक्टिव का सिलेबस था। इस प्रकार ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का सिलेबस आप लोगों का क्लियर हो गया। प्लीज़ आप जब भी हिंदी की पढ़ाई करिएगा तो हिंदी कॉपी जो आप फेयर कॉपी बनाते हैं उसके फर्स्ट पेज पर आपको हिंदी सिलेबस ही रखना है। इससे इससे ये फ़ायदा होगा कि आप लोगों की तैयारी सुपर रहेगी, एक भी टॉपिक आप लोगों से नहीं छूटेगा, सब कुछ आप पढ़ते जाइएगा और अपनी तैयारी को मजबूत बनाते जाइएगा। Okay guys, bye, see you, take care. फिर फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ।